Hello dear students, कैसे हैं आप सभी, I hope कि बहुत अच्छे होंगे, तो इस studio में हम कक्षा 10 का maths के कुछ बहुती important MCQ करेंगे, जो कि आपके आने वाले pre-board और final board exam के लिए बहुत ज़्यदा important है, तो चलिए शुरू करते हैं, तो ये आप देख सकते हैं, ये हमारा first question है, क्या कहा गया हमसे first question में, यदि course A का मान 4 बटे 5 है, तो 10 A का मान क्या होगा, तो ये हमें 4 options दिये गए हैं, इन में से हमें right option चूज करना है, तो देखिए, इन सभी MCQ को मैं आपको proper तरीके से solve करके बताऊंगा, ताकि आपके मन में कोई भी doubt ना रहे, ठीक है, तो देखिए, कैसे बताएंगे हम, हमसे 10 A का मान पूछा गया है, तो यहाँ पर हम इसका solution स्टार्ट करते हैं, हमें दिया है कि course A जो है, इसका मान 4 बटे 5 है, अब यह हमारा क्योंकि course A है, तो course का हमारा trigonometry ratio क्या होता है, यह होता है हमारा आधार बटे में कर्ण, ठीक है, यानि कि आधार हमारा 4 हो जाए तो यहाँ पर सबसे पहले हम एक समकोन तिर्भूज बना लेते हैं, यह हमारा समकोन तिर्भूज हो गया, इसमें इसका नाम दे देते हैं B, यह A, B और यह C, तो हमें course A जो है, इसका मान 4 बटे 5 दिया है, तो आधार हमारा 4 और कर्ण 5 है, तो कर्ण यह होता है, यह हमारा 5 हमाच हो गया, और यह क्योंकि इसमें angle A है, तो यह हमारा angle A हो जाएगा main angle, इसके सामने ये वाली भुजा है, तो यह thumb हो जाएगी, और आधार हमारा यह A भी हो जाएगा, तो A भी हमें 4 दिया हुआ है, तो यह पर 4 लिख देंगे, तो इसमें हमें अब यह जो lum है BC, इसका मान सबसे पहले निकालना होगा तो इसके लिए हम पाइथागोरस प्रमे का यूज़ करेंगे तो पाइथागोरस प्रमे के अनुसार कर्ण का स्क्वेर बराबर लंब का स्क्वेर प्लस आधार का स्क्वेर होता है तो कर्ण हमारा AC है यानि AC का square बराबर Lumb हमारा यह BC है तो BC का square प्लस आधार यह AB है तो इसलिए AB का square हो जाएगा AC हमें पता है 5 तो 5 का यह square है तो इसलिए 5 का square कर देंगे तो 25 हो जाएगा बराबर BC BC हमें नहीं पता तो इसको agitives लिखेंगे प्लस AB AB हमारा 4 है तो 4 का square कर देंगे तो 16 हो जाएगा अब हम क्या करेंगे इस 16 को इधर ले जाएगे तो 25 में से ये 16 माइनस होके 9 बचेगा इधर हमारा BC का square बचेगा तो अब ये जो square है इसको इधर ले जाएगे तो square root बनेगा और ये 9 square root के अंदर आएगा इधर BC बचा तो BC का मान हमारा क्या आजाएगा 9 का square root कितना होता है 3 होता है यानि कि जो ये BC है ये हमारा 3 आगया ठीक है तो अब हमसे जो पूछा है उसका मान हम आसानी से बता सकते हैं हमसे 10 A का मान पूछा है तो सबसे पहले आपको 10 का trigonometry ratio क्या होता है ये पता होना चाहिए तो इसे याद करने का एक बहुत यासान सा तरीका है ये हमारा है लाल बटे में कक्का इसे आपको अच्छे से याद करना होगा आई होप आपको याद होगा ये ठीक है तो 10 का हमारा क्या हो जाएगा ratio 10 का होता है हमारा लंब बटे में आधार तो लंब हमारा देखिए इसमें ये BC है जो की 3 है और आधार हमारा ये AB है जो की 4 है तो 3 बटे 4 यही हमारा 10 A का मान होगा तो 3 बटे 4 देखिए इस B वाले option में है इसलिए हमारा B option right हो जाएगा first question का ठीक है मैंने आपको proper तरीके से इसे समझा कर बताया है इसलिए आपके मन में कोई doubt नहीं होगा तो ये हमारा हो गया first question अब चलिए हम second question को करते हैं तो ये आप देख सकते हैं ये हमारा second question है इसमें हमसे क्या कहा गया है P के किस मान के लिए द्विघास समीकरण ये हमें द्विघास समीकरण दिया हुआ है के दो बराबर मूल है तो इसमें हमें P का मान बताना है जिसके लिए इस द्विघास समीकरण के दो बराबर मूल हो तो देखिए हमारा दो बराबर मूल कब आता है जब हमारा D का मान जीरो होता है यानि कि D बराबर जीरो होता है तो हमारा द्विघास समीकरण के दो बराबर मूल होते हैं तो हमें पता है कि D बराबर क्या होता है B स्क्वेर माइनस 4AC तो आप देखिए इस द्विखास समीकरण में सबसे पहले हम A, B और C का मान लिख लेते हैं A हमारा X स्कार का गुडांक होता है तो ये 2 है B हमारा X का गुडांक होता है P है और C ये अचरपद होता है जो कि 3 है अब इसमें सब का मान रखेंगे सबसे पहले D है तो D का मान हमारा 0 है इसलिए इसकी जगर पे 0 लिखेंगे बराबर B स्क्वेर, B का मान P है तो P का स्क्वेर हो जाएगा P स्क्वेर माइनस 4, A का मान 2 और C का मान कितना है? 3 तो आप देखें आगे यहां से यह हमारा 0 P स्क्वेर माइनस 4 दुना 8 आठतिया 24 अब इस माइनस 24 को इधर ले जाएंगे तो प्लस का 24 हो जाएगा इधर हमारा P स्क्वेर बचेगा स्क्वेर को इधर ले जाएंगे तो स्क्वेर रूट हो जाएगा तो हमारा P बराबर वर्गमूल में 24 आ रहा है इसको हम इसके factor कर लेते हैं तो 24 के factor करेंगे तो यह हमारा 2 के पाड़े से 12 बार में, 2 के पाड़े से 6 बार में, 2 के पाड़े से 3 बार में और 3 के पाड़े से 1 बार में जाएगा देखिए यहाँ पर 2 का 1 जोड़ा बन रहा है इसलिए इसको हम वर्गमूल से बाहर लिखेंगे एक बार इसका और इसका जोड़ा नहीं बन रहा है इसलिए इन दोनों को अंदर लिखेंगे गुणा करके ठीक है तो यह हमारा 2 एक बार बाहर आ गया और वर्गमूल में ये दोनों लिखे जाएंगे दोतिया 6 तो P का मान हमारा दो वर्गमूल 6 आ गया ठीक है? यानि कि P का मान हमारा दो वर्गमूल 6 ये रहा B option में यानि second question का हमारा B वाला option right है तो इस तरह से ये हमारा second question का solution complete हो गया अब चलिए हम next third question को करते हैं तो third question ये आप देख सकते हैं third question बहुत ही easy है इसमें हम से क्या कहा गया है? तरिज्जा आर वाले अर्ध वरित का कुल प्रिष्टे छेतरफल है तो तरिज्जा आर वाले अर्ध वरित का कुल प्रिष्टे छेतरफल पूछा गया है तो ये आपको याद होना चाहिए, चैप्टर नमर 13 का कोशन है ये, कि अर्ध वृत का कुल प्रेश्टेच हेतरफल का सुत्र क्या होता है, तो ये हमारा 3 pi r square होता है, यानि कि B option right है हमारा 3rd कोशन का, ठीक है, अब इसके बाद next देखिए, इसमें कुछ solve करने की जुरत नहीं की दूरी पर है, एक इस पर्ष रेखा के लंबाई 4 cm है, उस वृत का व्यास कितना होगा, तो इसको अच्छे समझने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर एक आकरती बना लेते हैं, हमसे कहा गया है कि बिंदू A से वृत के केंदर से 5 cm की दूरी पर है, एक इस पर्ष रेखा पर हमारा क्या है कि A बिंदू है, तो इसलिए इदर हम A बिंदू ले लेते हैं, तो यह हमारा इस केंदर से 5 cm की दूरी पर है, तो यह हमने खीज दिया जो कि 5 cm है, और इस वृत पर इस A बिंदू से एक इस पर्ष रेखा है, जिसकी लंबाई 4 cm है, तो यहाँ पर इस तरह से हम इस पर्ष रेखा खीज देते हैं तो यह इस पर्ष रेखा की लंबाई जो है चार सेंटिमीटर है तो हमसे पूछा है वृत का व्यास यानि इसा में बताना है सबसे पहले यह जो हमारा ओ बिंदू है और जो यहाँ पर हमारा एक इस परश बिंदू बनेगा तो इन दोनों को हम मिला देते हैं इस तरह से अब यह नाम दे देते हैं इस बिंदू का हम इसका नाम दे देते हैं यह A हो गया तो यह B हो जाएगा तो अब हमारा ये जो OB है ये इस वृत की क्या है त्रिज्या है तो अगर हम इस त्रिज्या का मान निकाल के इसका दुगना कर देंगे तो हमें इस वृत का व्यास पता चल जाएगा क्योंकि व्यास जो होता है वो त्रिज्या का दुगना होता है तो अब देखिए ये हमारा एक तिर्भुज बन रहा है और ये तिर्भुज एक समकोन तिर्भुज बन रहा है क्योंकि यहाँ पर हमारा 90 डिगरी का कौन बनता है क्योंकि जो इस परश रेखा होती है वृत की और जो ये तरिज्या होती है इन दोनों के बीच में 90 डिगरी का कोण बनता है यानि कि लंब होता है तो इसलिए अब इसमें हम पाइथागोरस प्रमे का यूज़ करके इस ओभी का मान निकालेंगे तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं सबसे पहले पाइथागोरस प्रमे से पाइथागोरस प्रमे से क्या होता है हमारा इसे पिछले कोशन में भी हमने पाइथागोरस प्रमे का यूज किया था तो इसमें हमारा कर्ण ये हो जाएगा O A तो कर्ण का स्क्वेर यानि O A का स्क्वेर बराबर लंब का square but अधार का square होता है तो लंब हम इस ob को ले लेते हैं तो यह हो जाएगा ob का square plus अधार इस ab को ले लेते हैं तो यह ab का square अब oh ja जो है यह हमारा 5 cm है square है इसलिए 5 का square कर देंगे तो 25 बराबर ob ob हमें नहीं पता इसको agities उतार देंगे प्लस AB, AB हमारा 4 है, square है, इसलिए 4 का square 16, अब यह 16 इधर जाकर माइनस हो जाएगा, तो 25 में से 16 माइनस कर देंगे, तो 9 बचेगा, इधर OB का square बचेगा, तो यहां से यह OB, square को इधर ले जाएगे, तो 9 हमारा square root में आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि square जब बरावर कर दूसरी side जाता है, तो square root बन जाता है, अब 9 का square root कितना होता है, 3 होता है, यानि कि OB का मान हमारा 3 cm आ गया, ठीक है, अब हम क्या करेंगे, हमसे व्यास पूछाए, तो हमें जैसा की पता है, मैंने आपको श्रूरू में ही बता रह था, कि व्यास जो होता है, यह हमारा दुगना होता ह किसका त्रिज्य का तो दो गुणा त्रिज्य क्या है ओ भी तो यह हमारा दो गुणा ओ भी कितना है तीन तो दो टिया 6 cm यही हमारा इस वृत का व्यास है तो 6 cm ए ओप्शन में है यानि कि 4th question का A option right हो जाएगा I hope आपको 4th question अच्छे समझ में आ गया है अब चलिए next question number 5 को करते है तो देखी question number 5 में हम से क्या कहा गया है द्विघाज समीकरण ये हमें द्विघाज समीकरण दिया हुआ है कि शुन्नेकों का योग तथा गुड़न फल लिखिए तो सबसे पहले हम ये जो हमारा द्विघाज समीकरण दिया है इसमें A का मान B और C का मान लिख लेते हैं तो देखें A हमारा X स्कुर का गुड़न फल होता है यहाँ पर कुछ भी नहीं है तो A का मानेंगे यानि A का मान 1 हो जाएगा B हमारा हो जाएगा 7 और C हमारा हो जाएगा 10 ठीक है अब हम से पूछा है शुर्णेको का योग और गुड़न फल तो शुर्णेको का योग हमारा क्या होता है शुर्णेको का योग यानि की alpha प्लस बीटा तो इसका सुत्र होता है हमारा minus B बटे A तो अब देखिए ये माइनस B, B कमान 7 बटे में A, A कमान 1 माइनस 7 बटे 1 का मतलब माइनस 7 तो शुन्यको का योग हमारा माइनस 7 आगया और इसके अलावा शुन्यको का गुणनफल भी बताना है तो शुन्यको का गुणनफल यहनि की अलफा गुणा बीटा तो इसका सुत्र होता है हमारा C बटे A तो C का मान 10 बटे में A का मान 1 10 बटे 1 का मतलब 10 तो शुन्यकों का योग और गुर्णफल हमारा माइनस 7 और 10 आ गया तो यही हमारा आंसर है तो माइनस 7 और 10 C option में है यानिके 5th question का C option right हो जाएगा ठीक है? तो I hope आपको यह question भी अच्छे समझ में आ गया है अब देखे next 10 तथा 250 के बीच में 4 के कितने गुणज है तो यह question हमारा AP वाले chapter का है chapter number 5 का तो इसमें हमें 10 और 250 के बीच में 4 के कितने गुणज है यह बताना है तो देखे कैसे करेंगे सबसे पहले जो हमारा 10 और 250 के बीच में 4 का पहला गुणज होगा वो क्या होगा? तो वो हमारा 12 होगा क्योंकि हमें 10 और 250 के बीच में बताना है तो पहला हमारा 12 हो जाएगा फिर दूसरा 16 30 20 24 24 इसी तरह से हमारा लास्ट कौन सा हो जाएगा 250 से पहले होना चाहिए क्योंकि 250 तो होगा नहीं तो इससे पहले हमारा ये हो जाएगा 248 तो इस तरह से ये जो है हमारा एक एपी बन गया तो अब हम इस एपी में कितने पद है वो निकालेंगे वह हमारा होगा आंसर यानि कि उसी से हमें पता चलेगा कि 10 और 250 के बीच में 4 के कितने गुणज है तो अब हम इस एपी के सबसे पहले एक कमान लिख लेते हैं तो ये 12 हो जाएगा इसके अलावा डी कमान लिख लेते हैं तो दूसरे पद में से पहले को घटा देते हैं तो ये हमारा अजाएगा 4 और ये हमारा क्या होता है ये होता है अंतिम पद यानि कि AN कमान तो ये है 248 अब इसमें हमें क्या पता करना है हमें इसमें N कमान पता करना है यानि कि इस AP में कुल कितने पद हैं वो हमारा N होता है तो इसलिए हम N कमान पता करेंगे इसके लिए हम सुत्र लगाएंगे A N वाला a n बराबर क्या होता है a plus n minus 1 into d तो a n का मान हमें पता है 248 बराबर a का मान हमें पता है 12 प्लस n का मान हमें नहीं पता और d का मान हमें पता है 4 अब इस 12 को सबसे पहले इधर ले जाएंगे तो 248 में से 12 minus होके ये बचेगा हमारा 236 ठीक है और ये 4 गुणा में है इधर आके भाग में हो गया इधर बचेगा n minus 1 अब 4 से इसको भाग करेंगे 4 एकम 4, 4, 5, 20 और ये हमारा 4, 9, 36 यानि कि 59 आगया minus 1 को इधर ले जाएंगे तो plus का 1 हो जाएगा इधर n बचा तो ये हमारा हो जाएगा 60 बराबर n यानि कि n कमान हमारा 60 आगया इसका मतलब ये है कि 10 और 250 के बीच में 4 के 60 गुणा जहें ठीक है तो 60 हमारा ये रहा B option में यानि कि 6th question का B option हमारा right है ठीक है तो इस तरह से question number 6 का solution हो गया अब चलिए next question number 7 को करते हैं तो देखिए question number 7 में हमसे क्या कहा गया है इसमें हमसे कहा गया है कि यदि रैखिक समीकरणों का यूगम संगत है तो रेखाएं होंगी तो इसमें हमें बताना है कि अगर रहाखिक समीकरण का युग में संगत है तो रहाख़ाएं किस परकार की होंगी तो ये तो आपको पता होगा कि रहाख़ाएं प्रतिछहेदी या संपाती होँगी यानि कि c option हमारा right हो जाएगा क्योंकि देखिए रहकिक समीकरण का युग जब संगत होता है इसका मतलब है कि रहकिक समीकरण का जो युग में है उसका हल होगा और हल कब होता है जब परतिछेदी रेखाएं होती है या फिर संपाती रेखाएं होती है ठीक है संपाती रेखाएं वे होती है जब हम एक होती हैं तो इसी लिए यदि किसी रहिखिक समीकरण के युग्म का हल है तो उस रहिखिक समीकरण के युग्म को हम संगत कहते हैं और इस तरह से हमारा जो है इसका आंसर हो जाएगा प्रतिछेदी या संपाती रेखाएं क्योंकि इसी प्रकार के रेखाय होती है जब रहिखि हो जाएगा अब इसके बाद next देखिए कोशन नमर 8 में हमसे क्या कहा गया है इसका 25 पद हमसे ग्याद करने के लिए कहा गया है तो देखे कैसे करेंगे यह AP जो है इसमें सबसे पहले हम A कमान लिख लेते हैं तो A हमारा पहला पद यानि कि माइनस 5 हो जाएगा इसके अलावा D कमान लिख लेते हैं तो इसके लिए दूसरे पद में से पहले पद को घटा देते हैं यानि कि माइनस 5 बटे 2 में से माइनस कर देंगे पहले पद को यानि माइनस 5 को तो यह हमारा हो जाएगा माइनस 5 बटे 2 माइनस माइनस प्लस और यह 5 इसको जब हम solve करेंगे तो हमारा answer आजाएगा 5 बटे में 2 ठीक है तो यह हमारा d कमान आ गया 5 बटे में 2 अब हमसे पूछा है कि 25 वा पद ग्यात कीजिए तो देखिए 25 वा पद यानि कि a 25 का मान हमसे पूछा है तो 25 वे पद का formula क्या होता है यानि कि 25 वे पद को हम किस तरह से लिख सकते हैं a प्लस 24 d लिख सकते हैं तो इसलिए अब इसमें सब का मान रख देंगे a का मान हमारा कितना है यह हमारा 2 एकम 2 और यह 2 के पाड़े से 12 बार में तो यह minus 5 प्लस 12 पंजे 60 minus 5 प्लस 60 solve करने पे 55 आएगा तो इसलिए हमारा इसका answer हो जाएगा 55 यानि इस a p का 25 वा पद क्या होगा 55 होगा तो इसलिए यह हमारा c option right हो जाएगा question number 8 का ठीक है तो इस तरह से question number 8 का solution हो गया अब देखिए next question number 9 तो question number 9 में हम से क्या कहा गया है कि sigma fi का मान 15 दिया गया है sigma fi xi का मान 3 p plus 36 दिया गया है तथा किसी बंटन का माध्य 3 है p का मान गयात कीजिए यानि कि यह जो p आप देख रहे हैं इसका मान हम से पूछा है तो देखे कैसे बताएंगे इसके लिए हम माध्य वाला formula यूज़ करेंगे तो माध्य बराबर हमारा क्या होता है इसमें हम माध्य वाला जो परतेक्षविदी है उसका formula यूज़ कर रहे हैं तो परतेक्षविदी का formula होता है σिगमा FI XI बटे में सिगमा FI तो देखिए माध्य जो है यह हमें 3 दिया हुआ है तो इसकी जग़ब पे 3 लिख देंगे बराबर में सिगमा FI XI इसका मान यह दिया गया है यानि 3P प्लस में 36 बटे में सिगमा FI इसका मान 15 दिया गया है अब इस 15 को इधर ले जाएंगे तो 3 के साथ गुणा हो जाएगा तो 15 दिया 45 हो जाएगा इधर बचेगा 3P प्लस 36 अब 36 को इधर ले जाएंगे तो माइनस हो जाएगा 45 में से तो यह बचेगा सिर्फ 9 इधर बचा 3P अब इस P को यहीं पर देंगे 3 को इधर ले जाएंगे तो भाग में हो जाएगा 3 इकम 3, 3 ती या 9 यानि कि हमारा P का मान 3 आ गया तो हमसे P का मान ही पूछा गया था तो यह हमारा कितना आ गया 3 तो इसलिए 3 हमारा B आप्शन में है यानि कि 9th कोशन का B आप्शन राइट है तो इस तरह से कोशन नमर 9 का सोलूशन हो गया अब देखिए next कोशन नमर 10 तो कोशन नमर 10 में हमसे क्या कहा गया है यदि घटना E की प्राइकता देखिए P और ब्रैकेट में E है तो इसको हम घटना E की प्राइकता पड़ते हैं तो यह हमें 0.05 दिया गया है तो E नहीं की प्राइकता हमसे पूछा है यानि की घटना E नहीं की प्राइकता तो यह हमारा चैप्टर नमर 15 प्राइकता यानि की प्रोबाबिलिटी वाले चैप्टर का कोशन है तो इसमें हमसे E नहीं की प्राइकता यानि कि घटना E नहीं की प्राइकता हमसे पूछा है तो देखे इस टाप के questions को हम कैसे solve करते हैं हमें इसमें घटना E की प्राइकता यानि कि PE हमें 0.05 दिया हुआ है तो हमसे E नहीं की प्राइक्ता यानि कि घटना E नहीं की प्राइक्ता पूछा गया है तो घटना E नहीं को हम इस तरह से दिखाते हैं E के उपर ये बार कहे लीजिए या फिर नेगेटिव कहे लीजिए तो इस तरह से हम E नहीं को दिखाते हैं तो अब हमें E नहीं की प्राइक्ता बताना है तो इसके लिए हमारा एक फॉर्मूला होता है कि घटना E की प्राइक्ता और घटना E नहीं की प्राइक्ता का योग हमारा एक होता है यह हमारा capital P है P का मतलब है probability यानि की प्राइक्ता तो इस तरह से यह हमारा एक फॉर्मूला ह होता है इसी से हम यह जो ई नहीं है इसकी प्राइकता बताइंगे तो पी-ए यह हमें दिया हुआ है 0.05 प्लस में पी इ नहीं बराबर में एक तो इसको हम इधर ले जाएंगे इधर बचेगा पी इ नहीं तो तो ये 1, ये इधर जाके minus में 0.05 हो जाएगा, तो अब हमें 1 में से इसको minus करना है, तो देखिए, 1 है, इसमें point नहीं है, तो यहां पर मानेंगे, इसके बाद कुछ नहीं है, तो हम 0 लिख सकते हैं, अब इस point को इसके नीचे यहाँ पर लिखेंगे point से पहले 0 है तो इसके नीचे आएगा point के बाद 0 और 5 है तो यहाँ पर आ जाएगा अब घटाएंगे यह 10 हो जाएगा 10 में से 5, 5 यहाँ बचा 9, 9 में से 0, 9 point के नीचे point, यहाँ बच गया 0, 0 में से 0, 0 तो हमारा e नहीं की प्राइकता 0.95 आ गया यही हमारा answer है ठीक है तो देखिए 0.95 यह हमारा b option में है तो इसलिए 10th question का यह b option राइट हो जाएगा ठीक है तो इस तरह से हमने total 10 mcq किया है I hope आपको 10 के 10 mcq अच्छे समझ में आ गए हैं तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को like जरू कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी share कर देना और अगर आपको इसी type के और भी important questions की वीडियो चाहिए और उनके solution की तो आप मुझे comment box में जरूर बताना मैं आपके लिए और भी आगे आने वाले time में बहुत सारे important mcq और इसके अलावा long answer type questions के भी वीडियो लेकर आऊँगा तो वीडियो अच्छा लगा है तो like जरू कर देना अपने दोस्तों के साथ भी share कर देना और अगर आपने भी तर चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करके side में जो bell icon आता है उस पर all पर click कर लेना ताकि next studio जैसी upload की जाए उसका notification सबसे पहले आप तक पहुंच जाए मिलते हैं फिर next studio में धन्यवाद